दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल किसमें? Civil site visit में। अगर हम बात करें, सबसे ज़्यादा जो जॉब्स डिमांड में रह रही हैं इस समय, वो है Site Engineer की जॉब या quantity survey या बिल्डिंग इंजीनियर बोलो। ये दो जॉब्स बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो इनके लिए स्किल्स क्या चाहिए, वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। क्या क्या स्किल होने चाहिए एज ए Site Engineer जब इंटरव्यू में बैठोगे, वो आपको पता होना चाहिए। Quantity surveyor के पास क्या स्किल्स होने चाहिए, क्या उसको आना चाहिए, वो आपको पता होना चाहिए, जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं बता दूँ, CMTI के बारे में थोड़ी हम बात करेंगे। CMTI के पास 100 प्लस ओपनिंग है इस समय Site Engineers के लिए और क्यूएस इंजीनियर्स के लिए भी, क्योंकि इनके आई एम ओ यूज़ हैं, टाई अप्स हैं, तो कंपनी इनसे डिमांड करती रहती है इंजीनियर्स के लिए। तो वो आपके पास मौका है कि आप कोर्स लेते हो तो आपके चांसेस हो सकते हैं, गारंटी नहीं दे रहे हैं, चांसेस हो सकते हैं कि आपका भी इंटरव्यू हो और आपकी सिलेक्शन होगी, क्योंकि आज ही दो प्लेसमेंट हुई है। अगर मैं बात करूं, पुनीत जी जो बिहार से थे, ऑफलाइन कोर्स उन्होंने लिया था, सी ए सी एम कोर्स, इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। फील्ड ट्रेनिंग का कोर्स था, वो बेंगलुरु में रहता है। उनकी प्लेसमेंट हो गई रांची में जाके एज ए प्लानिंग इंजीनियर, 2022 के बैच के स्टूडेंट थे वो। फिर मैं बात करता हूँ सतीश पाटिल जी के बारे में, उनकी भी बेंगलुरु में प्लेसमेंट हो गई as a project engineer BK design company में, और सैलरी भी काफ़ी अच्छी, स्टार्टिंग ठीक मिल गया, मतलब पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से उनको मिल गया सीटीसी। तो ये होता है, बहुत अच्छे कोर्सेज ले लाते हैं और प्लेसमेंट के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। फिर हम रिव्यूज़ की बात करें, मतलब कोई भी चीज़ आप लेते हो उसके रिव्यूज़ काफ़ी मैटर करते हैं। तो आप इनके यूट्यूब चैनल पे जा सकते हो, जो भी बच्चे की प्लेसमेंट होती है, कोर्स लेता है वो उसके बारे में वहाँ रिव्यूज़ पे बात करते हैं। फिर इनके जो गूगल पे चले जाइए, गूगल में आपको इनके रिव्यूज़ मिल जाएंगे, इनकी ऐप, इनकी वेबसाइट, तो हर जगह अच्छे रिव्यूज़ इनको मिले, 4.7, 4.8 ऐसी रेटिंग मिली है, 5 रेटिंग मिली है। तो बच्चे तभी देते हैं कि कोर्स अच्छा हो। तो आगे मैं आपको स्किल के बारे में बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, एक कॉम्बो कोर्स है आपके लिए, Site Engineer और quantity survey course, जो कॉम्बो कोर्स रहेगा 750 में पहले 10 बच्चों को मैं देने वाला हूं। जो भी पहले 10 बच्चे मेरे पास आएंगे या कमेंट करेंगे या अप्लाई करेंगे, उनको 750 में कोर्स मिलेगा। एक्चुअल प्राइस है 6000, 6000 का प्राइस है, लेकिन 750 में पहले 10 बच्चों को ये कोर्स मिल जाएगा। आप Site Engineer course लेते हो तो quantity survey course बिल्कुल फ्री हो गया, मतलब 750 का वो फ्री में आपके पास आने वाला है, ये मौका आपके पास। फिर हम बात करते हैं, ऐसे स्किल की मैं बात कर रहा था, तो Site Engineer के पास क्या स्किल होनी चाहिए, डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर के बारे में उसको पता होना चाहिए, ड्राइंग पढ़ना उसको आना चाहिए, फिर जो भी प्रोजेक्ट का एग्जीक्यूशन प्लान होता है, कैसे से काम होगा वो उसको पता होना चाहिए, सीक्वेंस पता होना चाहिए काम का, कंस्ट्रक्शन की मेथोडोलॉजी के बारे में पता होना चाहिए, डिटेल कंस्ट्रक्शन शेड्यूल के बारे में, फिर रिसोर्स रिक्वायरमेंट के बारे में, site logistic plan, infrastructure facility, स्ट्रक्चर वर्क जो रहता है, फाउंडेशन हो गया, कॉलम, वॉल, स्लैब, इन सब का नॉलेज उसको होना चाहिए। फिनिशिंग का नॉलेज उसको होना चाहिए, एमईपी वर्क का, पीईपी वर्क का, ये होना चाहिए Site Engineer को। और quantity surveyor का मेन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज कंस्ट्रक्शन ड्राइंग रीडिंग के बारे में, फिर मेजरमेंट्स कैसे लेते हैं ऑटोकैड की हेल्प से, वो उसको पता होना चाहिए। जो आईएस कोड है उसको समझना कैसे मेजरमेंट होती हैं वो उसके बारे में, बीवीएस के बीवीएस बनाना उसको आना चाहिए। वो जो भी स्टैंडर्ड कोफिशिएंट होते हैं वो पता होना चाहिए, बीओक्यू के बारे में पता होना चाहिए, स्पेसिफिकेशन, आर ए बिल कैसे बनाते हैं, कॉस्ट एस्टिमेशन कैसे करते हैं, ये सब चीज़ें उसको आनी चाहिए, तो वो ईजिली आगे बढ़ सकता है। ये चीज़ें आप सीख सकते हो, उस कोर्स में आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी। और देखो हर चीज़ पॉसिबल है, हर चीज़ आप कर सकते हो। सामने आप कोट भी देख रहे हो, pass the truth to the next generation, teach them early but we learn it तो लेट। तो यही चीज़ है, CMTI वही कर रही है क्योंकि एजुकेशन सिस्टम सेम चलता आ रहा है। और हमें जब हम हमने डिग्री की तो हमें दिक्कत हो रही थी सीखने में क्योंकि उस टाइम कोर्सेज वगैरह नहीं थे, लेकिन अभी सब चीज़ें हैं, कोर्सेज है, फील्ड ट्रेनिंग है, तो वो सब चीज़ें आपको हेल्प कर सकती है आगे बढ़ने में। इनकी ऐप को भी डाउनलोड करके रखिए, बहुत चीज़ें इसमें सीखने को मिलेगी। जैसे मैं फील्ड ट्रेनिंग की बात आपके आपके साथ कर रहा था, तो फील्ड ट्रेनिंग कौन सी है? सीएससीएम कोर्स जो स्टार्टिंग में बात की, बच्चे की प्लेसमेंट हुई जिससे, एडवांस कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट कोर्स है, फील्ड ट्रेनिंग रहती है, मतलब जो फील्ड ट्रेनिंग नहीं कर सकता है उसके लिए ऑनलाइन भी मोड रखा हुआ है, लेकिन आपके पास मौका है ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों सीखने का। एक अगस्त से ये नया बैच शुरू हो रहा है। तो इस कोर्स की जो ड्यूरेशन है वो बारह हफ्ते रखी गई है और चार घंटे डेली आपको पढ़ाया जाता है। तो इस पर पूरी डिटेल लीजिए, सामने फ़ोन नंबर है, इस पर कॉल कर लीजिए, whatsapp कर लीजिए, बाकी जल्दी जाके अप्लाई कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। Thank you guys.